तो hello guys, welcome back to the channel. तो यार स्वागत करता हूं आपके मैजिक एंड मसल के एपिसोड 11 में। तो पिछले एपिसोड में अपन ने देखा था कि मैश यहाँ बाहर पहुंच जाता है एबिल के रूम में। अब देखते हैं इसमें क्या होता है। तो यहाँ पे एबिल बोलता है, ओहो तुमने तो मुझे सरप्राइज कर दिया, मुझे तो लगा था कि एबिस को सिर्फ वही इंसान हरा सकता है जो कि एम्स रेन है, जो कि एक डिवाइन विजनरी है, पर तुम तो उससे ज्यादा बेहतर निकले, पर ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पे मैश घबरा जाता है कि इसको पता तो नहीं लग गया मेरे को जादू वादू नहीं आता। जिसके बाद वो बोलता है तुम भी बहुत केपेबल हो मैश। फिर यहाँ पे मैश की सांस में सांस आती है। फिर यहाँ पे एबिल बोलता है, यहाँ पे इस दुनिया में कोई भी इक्वली ट्रीट नहीं किया जाता, हम दोनों बीस्टली है नेचर में, और, और यहाँ पे इंफीरियर जाति के लोगों का एडवांटेज कोई भी ले सकता है, और उनकी काइंडनेस का भी यार, वो तो सेल्फिश भी नहीं होते बिल्कुल भी। और यहाँ पे हमको उनके बर्डन से अपने आप को उभारना चाहिए। और यहाँ पे मैश बोलता है तुम्हारा क्या मतलब है, जो लोग जादू यूज नहीं कर सकते वो मतलब है क्या? तो यहाँ एबिल बोलता है हाँ, उन लोगों को मार डालना चाहिए, तभी तो ये सिस्टम चेंज होगा, और उन जैसे कमजोर लोगों की यहाँ कोई जगह नहीं है। और यहाँ पे एबिल बोलता है और जो लोग उन लोगों को जगह देते हैं ना रहने की, उनको भी मार देना चाहिए। तो यहाँ पे मैश सोचता है अच्छा, और वो याद कर रहा होता है उसके दद्दू को जिसने उसको पाल पोस के बड़ा करा, और वो बोलता था उससे कि बेटा मैश मैं तुम पे बहुत प्राउड फील करता हूँ। तो यहाँ पे मैश बोलता है अच्छा मैं तेरी बात समझ गया हूँ एबिल, तुझे जो चीज से तुझे प्रॉब्लम है ना उसके कारण हम कभी भी दोस्त नहीं बन पाएंगे। और यहाँ पे एबिल बोलता है मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तू थोड़ा डर गया है, कहीं तू भी तो इन्फीरियर नहीं। और जिसके बाद हम देखते हैं कि वो पपेट से मैश पे अटैक कर देता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं लव क्यूट वही रूम के बाहर जाके देखती है उनकी फाइट और सोच रही होती है ये लोग तो लड़ने लगे, मैं तो गलत टाइम पे आ गई यहाँ। पर हम देखते हैं कि वो पपेट में से एसिड भी निकल रहा होता है और एबिल बताता है अगर तू जल गया ना इस एसिड से तो गया। पर यहाँ पे मैश उस पपेट में से एक को तोड़ के उसकी मुंडी ले लेता है और यहाँ पे बॉलिंग करने लगता है फुल पावर से, जिसके बाद वो एक के बाद एक एक ही बॉल से सारे के सारे पपेट को उड़ा देता है। तो लव क्यूट बोलती है हाँ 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 इसने तो कबाड़ा कर दिया, इसने तो बॉलिंग बना दिया इनको। और जिसके बाद मैश बोलता है तूने क्या बोला इन्फीरियर जीन्स, हाँ इसका ये मतलब है कि अगर मैं तुझसे जीत गया तो तू इन्फीरियर रहेगा। और यहाँ पे तू पहले तो ये बता कि लेमन कहाँ है और तूने इसका क्या करा। तो यहाँ पे मना कर देता है बिल कि मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता। और यहाँ पे मैश बोलता है मैं तेरे जैसे लोगों से परेशान हूँ। तो यहाँ पे एबिल बोलता है मैं तो सिर्फ यहाँ पे पावर्स इकट्ठी कर रहा हूँ इन लोगों से, और यहाँ पे एक मजबूत आदमी किसी भी कमजोर आदमी से कुछ भी ले सकता है, और ये देख ये पपेट्स का तो तू कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। जिसके बाद वो बोल रहा था इतने में मैश एक ही मुक्के में सारे पपेट्स को करोड़ मरोड़ देता है। और यहाँ पे सोच रहा होता है एबिल कि ये पिछली बार से तो ज्यादा ताकतवर हो चुका है। और यहाँ पे वो बोलता है जल्दी बता दे मुझको लेमन कहाँ है। तो एबिल की थोड़ी फट जाती है, पर यहाँ पे लव क्यूट सोच रही थी मुझे तो घर निकल लेना चाहिए वरना मेरी भी पेटी बन सकती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे कंट्रोल कर लेता है एबिल मैश को ही एक पपेट की तरह, और यहाँ पे मैश अपने आप को ही मार रहा होता है और फिर हमको बता रहा होता है कि मैंने तुझको कंट्रोल कर लिया है, और उसी कंट्रोल के साथ वो उसका गला दबा रहा होता है, पर एकदम से वो गले की रस्सी टूट जाती है। और यहाँ पे एबिल बोलता है अरे वन साइडेड हो रहा था भाई, तू मर जाएगा ना मैश। जिसके बाद हम देखते हैं फिन और यहाँ पे हमको बताया जाता है एबिल द्वारा कि ये वही बंदा है जो कि मैश का दोस्त है और फिन को यहाँ पे कंट्रोल कर रखा है एबिल ने और यहाँ पे उससे ही अटैक कर रहा था। जिसके बाद यहाँ पे एबिल बोलता है तू इसको तो मार ही नहीं पाएगा ना, और तूने इसको मारा तो मैं तेरे दोस्त को तोड़ दूंगा पूरा के पूरा, जिसके कारण वो मर भी सकता है। तो मैश बोलता है अच्छा देखो ऐसे खेलना है क्या। तो यहाँ पे एबिल बोलता है तोड़ के देख ले, तू चाहे तो तोड़ दे, मुझे क्या। और यहाँ पे फिन बार बार अटैक कर रहा होता है मैश पे अनचाहे, पर यहाँ पे मैश जैसे तैसे पिट रहा होता है उससे, क्योंकि मैश उसको मारना नहीं चाहता। और यहाँ पे मैश बच के बहुत पिटता है, पर उसकी जितने भी हथियार रहते हैं ना फिन के, वो सारे के सारे टूट जाते हैं। जिसके बाद मैश एबिल की बातें भी सुन रहा होता है और बोलता है तेरी बातों से ऐसा लग रहा है तू बड़ा घुमा फिरा के बात बोलता है, सीधे सीधे बोल ले। जिसके बाद लव क्यूट शौक हो जाती कि ये क्या बोल रहा है। और यहाँ पे मैश उसका गोल्ड कॉइन निकाल के बोलता है तेरे को क्या मेरा गोल्ड कॉइन चाहिए क्या, अच्छा ले ही ले, तेरे को चाहिए तो, और फेंक के मारता है। और यहाँ पे सारे के सारे पपेट कंट्रोल करने वाले स्ट्रिंग्स धागे तोड़ देता है फिन के, जिसके कारण फिन यहाँ असली रूप में वापस आ जाता है। और यहाँ पे मैश बोलता है अरे यार ये सिक्के का तो तेरे पास जाना ही नहीं है, चल मैं ही रख लेता हूँ। और जिसके बाद यहाँ पे एबिल को गुस्सा आती है और वो वापस से कंट्रोल करने लगता है मैश को और बोलता है इस बार तू ये धागे नहीं तोड़ पाएगा क्योंकि मैं नहीं तोड़ूंगा। पर यहाँ पे मैश बोलता है अच्छा तू कर रहा है मेरे दोस्तों को परेशान और सोच रहा है कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। और एक एक करके यहाँ पे एबिल की उंगलियां टूटने लगती हैं और वो धागे भी जिससे एबिल कंट्रोल कर रहा होता है मैश को। और यहाँ पे मैश जाके एक कोनी देता है, घुटने वाली कोनी एबिल के मुंह पे, तो एबिल के मुंह से तीन तरीके का खून निकलता है। और जिसके बाद वो उसका सबसे शक्तिशाली जादू यूज करता है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि मैश पुतला बनने लगता है धीरे धीरे। और यहाँ पे एबिल बता रहा था तेरी वजह से मुझे जादू यूज करना पड़ा साले, और जितना वीक तू होगा उतनी आसानी से मैं जादू यूज कर पाऊंगा, खरगोश कहीं के। और यहाँ पे हम देखते हैं कि मैश एक पुतले में बदल चुका होता है और उसके बाद एबिल उसका गोल्ड कॉइन ले रहा होता है उसकी जेब से। और यहाँ पे गोल्ड कॉइन लेने की कोशिश करता है तो उसमें से निकलता है क्रीम पफ और एक मुक्का पड़ता है मैश का। और यहाँ पे बोलता है मैश अरे मेरा क्रीम पफ इधर कैसे आ गया। तो लव क्यूट सोच रही थी क्या ये पगले ने क्रीम पफ्स ऐसे ही रख दिया जेब में। और जिसके बाद एबिल बोल रहा था इसने कैसे करा ये, मेरा कंट्रोल जो रहता है इंसान पे वो तो मस्तिष्क को भी रोक देता है, जिसके कारण एक पुतला बन जाता है एक भी कोई भी इंसान। क्या इसने ये रिफ्लेक्स से करा, क्या इसने स्पाइनल रिफ्लेक्स से करा। फिर हमको बताते हैं कि स्पाइनल रिफ्लेक्स क्या होता है। दरअसल जैसे ही आपके थोथड़े पे मक्खी आती है तो आपका हाथ अपने आप उठने लगता है ना, उसे ही बोलते हैं स्पाइनल रिफ्लेक्स। और ये एक अनचाही चीज़ है जो कि मैश ने अनचाने में कर दिया। और यहाँ पे एबिल बड़ा डर रहा होता है और खुश भी हो रहा होता है। खुश इसलिए हो रहा था क्योंकि मैश उसकी पुंगी बजाएगा। और यहाँ पे लव क्यूट सोच रही होती साले तेरा क्रीम पफ तेरे को इतना इंपॉर्टेंट है। तो एबिल भी सोचता है इसका क्रीम पफ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको। और जिसके बाद हम देखते हैं कि एबिल बोलता है यहाँ पे सिर्फ फिटेस्ट ही सर्वाइव करेगा, वीक की तो पेटी बन जाएगी। और यहाँ पे वो पूरा जादू एब्जॉर्ब कर रखा होता है जो बाकी लोगों को डॉल बना के बोलता है इससे सबसे पावरफुल अटैक करूंगा तुझ पे। और यहाँ पे एक सबसे बड़ा पपेट बना लेता है और जिसका नाम रहता है मेरोनियस सेकंड हार्म पपेट।
और यहाँ पे वो 100 मीटर के दायरे में जिसको भी छुएगा वो बहुत तगड़ा पपेट बन जाएगा और उसको कंट्रोल करने लगेगा अपना एबिल। तो लव क्यूट की फट रही होती कि मैं भी बन जाऊंगी यार। और यहाँ पे एबिल बोल इसको काउंटर करने का कोई तरीका ही नहीं है, तू इससे कभी रिकवर नहीं कर पाएगा। और यहाँ पे वो धागे निकल रहा होता है उस पपेट से और एबिल बोल रहा होता है कि बेटा देख तेरी पेटी बनेगी, एबिल भाषण दे रहा होता है। पर इतनी देर में हम देखते कि मैश उसके भाषण के साथ साथ उसके पपेट की भी पेटी बना देता है और पपेट कम वो चूतिया ज्यादा होता है दो सेकंड बाद और पूरा तोड़ देता है उस पपेट को। जिसके बाद यहाँ पे एबिल सोचता है तूने इसको कैसे रोक दिया, तूने इसको कैसे रोक दिया, तूने तो वो धागे भी नहीं देख सकता, कोई आम इंसान वो धागे अपनी आंखों से देख ही नहीं सकता। जिसके बाद लव क्यूट हमको बताती है अबे इस गधे को कुछ नहीं पता, एबिल को मैं बताती हूँ तुमको। जैसे ही मैश को एक धागे ने छुआ तो मैश ने तुरंत ही सारे के सारे धागों को पकड़ के तोड़ मरोड़ दिया और पपेट को भी तोड़ डाला। जिसके बाद यहाँ पे मैश बोलता है क्या हुआ खरगोश, पसीना आ रहा हो का। जिसके बाद वो यहाँ पे टूटे फूटे पपेट से अटैक करता है एबिल पर यहाँ पे मैश एक मुक्का देता है, वन मैन पंच, और पूरा के पूरा पपेट तोड़ देता है। जिसके बाद उसके पीछे चल जाता है एबिल के और बोलता है स्पाइनल जादू। और यहाँ पे एबिल को उल्टा पटक के एबिल को उल्टा पटक के जमीन में भर डालता है। जिसके बाद एबिल उसकी बैक स्टोरी सोच रहा होता है कि मेरी माँ बहुत अच्छी थी, वो एक महारानी थी, पर हमेशा उसने सबको इक्वली ट्रीट करा। और यहाँ पे एक दिन उसको किसी ने चाकू मार दिया जब वो गरीब बच्चों को खाना दे रही थी। और यहाँ पे वो बंदे ने चाकू इसलिए मारा क्योंकि उसको पूरा खाना चाहिए था और मेरी माँ मना कर रही थी। पर उसके बाद भी मेरी माँ ने बोला कोई बात नहीं, इंसान बहुत अच्छे होते हैं। मेरी माँ इतनी अच्छी थी, इतनी नोबल थी कि वो किसी में भी कोई फ़र्क नहीं करती थी। पर मेरी माँ जा चुकी है और मेरी माँ गलत थी। यहाँ पे किसी पे भी दया नहीं दिखानी चाहिए क्योंकि ये सोसाइटी बहुत ही घटिया और नीच है, हम कभी भी इक्वली रह ही नहीं सकते। मेरा प्लान इतना अच्छा था, यहाँ पे तगड़े जादूगर मैंने इकट्ठे किए थे जिनको भी वही दिक्कत थी दुनिया से, पर हम सब हार गए। पर मेरा गोल कभी भी बदलेगा नहीं, मैं हमेशा कमज़ोरों को चोद तोड़ता रहूँगा। और यहाँ पे मैच बोलता है अरे तू मेरे को इतना बुरा भी नहीं लग रहा यार, और वैसे भी तूने ये सब तेरी माँ के लिए किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो इंसान अपनी माँ के लिए सब कर सकता है वो बहुत ही अच्छा होगा। और यहाँ पे मैश उससे वापस से पूछता है ऐसे लेमन कहाँ है, तू बता मेरे को, क्योंकि यहाँ पे तो तू हार ही चुका है। तो एबिल बोलता है हाँ चलो मैं लेमन को अभी के अभी यहाँ पे लाता हूँ और बाकी लोगों को भी आज़ाद कर देता हूँ। और यहाँ पे एबिल सब के सब लोगों को आज़ाद कर देता है और फिन की भी आंखें खुल जाती हैं। जिसके बाद फिन देखता है मैश और अपने लेमन को और बोलता है ओहो तुम दोनों ठीक हो, मैं तो बड़ा परेशान हो गया था। तो यहाँ पे वो तीनों बात कर रहे होते हैं और बोल रहे थे हिपी फुरे हिपी फुरे। रहा होता है एबिल उसकी माँ से बोल रहा था क्या ही बेवकूफ़ लोग हैं माँ ये। और वो वापस से खुश हो रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा मस्ती कर रहे होते हैं वो तीनों के तीनों गधे उन। और जिसके बाद वहाँ पे बैरेट भी आ जाता है और बोलता है ओ तुम लोग ठीक हो। और यहाँ पे वो भी बोल रहा होता है हिप हिप हुर्रे। फिर वापस से एबिल बोलता है ये तो सच में ही पागल है माँ। फिर जिसके बाद यहाँ पे फिन पूछता है वैसे लेंस कहाँ है।
उसके अगले सीन में हम देखते हैं लेंस को, जो कि यहाँ चल के जा रहा होता है और उसको रोकता है अपना डिवाइन विजनरी एम्स और पूछता है, ओहो तू तो इस स्कूल से बिलोंग भी नहीं करता, तू यहाँ क्या कर रहा है? तो यहाँ पे वो अटैक भी करता है डिवाइन विजनरी उस पर, पर लेंस उसका अटैक काट देता है। जिसके बाद यहाँ पे हमको पता लगता है कि दरअसल वो लेंस नहीं, इनोसेंट जीरो एक क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन का एक बंदा है। और यहाँ पे बता रहा होता है मैं तो किसी भी बच्चे का रूप ले सकता हूँ। और यहाँ पे एम्स बोलता है तेरे जैसा गटर का चूहा यहाँ कर क्या रहा है। और यहाँ पे वो बोलता है कुछ चीज़ ढूंढ रहा हूँ मैं, और यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है वो, और मैंने एक काम सौंपा था हमारे एबिल को, पर वो तो साला हार गया, पर अब मेरे पास एक और काम आ गया। देखो कितना काम बढ़ गया मेरा, मुझे एबिल को मारना पड़ेगा क्योंकि उसको बहुत सारी चीज़ें बताए। तो चल मैं जा रहा हूँ उसको मारने। और यहाँ पे जैसे ही एम्स उसको रोकने का ट्राई करता है तो हम देखते हैं एक और बंदा उसके सामने आ जाता है और वो रहता है एक क्रिमिनल और असासियन। और यहाँ पे उसके पास पावर रहती है डिवाइन विजनरी जितनी, जिसके बाद यहाँ पे एम्स सोच रहा होता है ये लोग अंदर हैं, मैश वगैरह इन लोगों को रोक ही नहीं पाएंगे, ये तो मारे जा सकते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये वाला एपिसोड खत्म हो जाता है। और अगर आपको ये एपिसोड पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय।